हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं allstudyeasily चैनल। आज हम पढ़ेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो नाइन्थ टेंथ हमेशा ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, बोर्ड एग्जाम में भी और नाइन्थ क्लास में भी ये पूछा जाता है, ठीक है। तो देखिए हमारा टॉपिक है जलियांवाला बाग हत्याकांड। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपका, ठीक है ना। बहुत ही सिंपल तरीके से समझाऊंगी कि आपको रटना नहीं पड़ेगा, क्योंकि मेरे चैनल पे ओनली समझाने का काम है, रटाने का काम नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो। देखिए, अमृतसर 13 अप्रैल 1919 की बात है। कब की बात है? 13 अप्रैल 1919 की बात है। कहाँ की है? अमृतसर की है, ठीक है, यानी कि पंजाब के एरिया की अमृतसर की है। 13 अप्रैल 1919 की बात है। जलियांवाला बाग में बहुत से लोग गांव के निवासी एक मेले में भाग लेने के लिए आए थे। देखिए उस दिन बैसाखी का दिन था, मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है, मैं तब भी आपको बता दे रही हूँ। उस दिन बैसाखी का दिन था, ठीक है। और जलियांवाला बाग यानी कि एक बहुत बड़ा मैदान था, ग्राउंड था, उसका नाम क्या था? जलियांवाला बाग। वहाँ पे बैसाखी वाले दिन वहाँ के जो आस पड़ोस के गांव के लोग हैं वो सब लोग मेले में भाग लेने आए थे, ठीक है। अब देखिए आगे, इस बाग का मैदान चारों ओर से बंद था, ठीक है ना। वो जो बाग है ना वो चारों ओर से क्या था? बंद था, यानी कि दीवारों से घिरा हुआ था, ठीक है। अब देखिए मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लग रही होगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ठीक है। तो आगे अब हम पढ़ते हैं, शहर से बाहर इस बाग में क्या घटना होने वाली है इस बात का किसी को भी अंदाजा ना था। देखिए सब लोग बैसाखी के जो सेलिब्रेशन था उसमें सब लोग बिजी थे, किसी को भी इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं था कि उनके साथ क्या घटना घटने वाली है। ओके, अब देखिए भीड़ को देखकर जनरल डायर, ठीक है ना, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट नाम है, जनरल डायर हथियार और अपने सैनिक के साथ वहां पहुंचा। ठीक है, जो जनरल डायर है उसको जब पता चला कि भाई बैसाखी के इसमें समारोह में सब निवासी आए हैं गांव के, तो उसने क्या किया, अपने हथियारों और सैनिकों के साथ वो वहां पे पहुंच गया, ठीक है, उस ग्राउंड में, उस मैदान में पहुंच गया। उसने बाग में निकलने का रास्ता बंद कर दिया था, ठीक है ना। उसने क्या किया, जो बाग का मेन गेट था उसको बंद कर दिया था। उसके बाद उसके सिपाहियों ने भीड़ पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। और फिर क्या किया, जनरल डायर ने, डायर ने अपने सिपाहियों को फायरिंग के लिए कह दिया और उनके सिपाहियों ने ना इधर देखा ना उधर देखा, उनने अंधाधुंध बौछार कर दी गोलियों की, ठीक है। सैकड़ों लोग मारे गए, ठीक है ना, जितने भी लोग आए थे वो सब मारे गए। यह बहुत ही दर्दनाक घटना थी। यह क्या थी? बहुत ही ज़्यादा दर्दनाक घटना थी। आप इसका एक पहले स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है।
तो आई होप आपको समझ में आया होगा। मैं एक बार और मेन मेन चीज़ें बता देती हूँ। फॉर एग्जांपल आपको एक थ्रो के जरिए समझाते हैं। देख लिए, एक मैदान है, ठीक है, बहुत बड़ा मैदान है, उस जगह का नाम क्या है? अमृतसर। उसकी डेट क्या है? 13 अप्रैल 1919, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ का अपना बताऊँ, जैसे इंटर कॉलेज है हमारा, बहुत बड़ा ग्राउंड है, ठीक है। उस दिन क्या है, 13 अप्रैल का दिन है, 1919 की बात है। और जो एरिया है, जो हमारा एरिया, उसका नाम अभी सोच लीजिए आप अमृतसर है, ठीक है। और जो हमारा ग्राउंड है, ठीक है, हमारे इंटर कॉलेज में ही मेला लगता है, जो हमारा ग्राउंड है उसका नाम थोड़ी देर के आप सोच लीजिए जलियांवाला बाग, ठीक है। वहाँ पे हमारे एरिए के लोग, ठीक है, जहाँ पे मैं रहती हूँ मान लीजिए, वहाँ के एरिया के लोग गए, ठीक है, मेला लगा, वहाँ सब लोग गए। और जाहिर सी बात है, स्कूल है, ठीक है ना, ग्राउंड है, बहुत बड़ा मैदान है, तो दीवारें भी उठी होंगी, तो वो क्या है, चारों तरफ से घिरा है। मेन गेट होता है जहाँ से लोग एंटर करते हैं, ठीक है। वहाँ पे किसी को भी कोई भी खबर नहीं थी कि उनके साथ क्या है, कोई घटना घटने वाली है, ठीक है। इस बात का फायदा किसने उठाया? जनरल डायर ने, ठीक है। इस बात का फायदा किसने उठाया? जनरल डायर ने फायदा उठाया। उनने क्या किया, अपने सिपाहियों को और सैनिकों को लेके वो वहां पे पहुंच गया हथियार के साथ। अब उसने क्या किया, वो जो मेन गेट है ना उसको लॉक कर दिया और क्या किया, अपने सैनिकों से फायरिंग के लिए कह दिया। लोग इधर उधर भाग गए अपनी जान बचाने के लिए, ठीक है ना। अब वो इतनी ऊंची दीवार थी कि लोग नहीं भाग पा रहे थे। कुछ लोग वहाँ कुएं में भी कूदे अपनी जान बचाने के लिए। मैंने इसमें नहीं बताया तभी मैं आपको बता दे रही हूँ। कुछ लोग अपनी जान बचाने के लिए कुएं में भी कूदे, बट क्या था, कुएं में कूदेंगे वो तब भी मरेंगे, इधर उधर भागेंगे तब भी मरेंगे, क्योंकि इतनी ज़्यादा बमबारी यानी कि गोलियों की बौछार कर दी गई थी। वो जो कुआं था वो पूरा ऊपर तक भर चुका था लोगों की लाश से, और जो धरती माँ है हमारी वो पूरी लाल हो चुकी थी, खून थी, ठीक है। उसमें से एक छोटा सा बच्चा बचा था, ठीक है। तो आप इतना समझ गए होंगे आई होप। मेरी वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you.